आज का दिन मेरे लिए बहुत हास है इस दिन को देखने के लिए मैंने बहुत कड़ी महनत की है सिंधु कीर्थी यानि जिस सब्मरीन में मैं अभी हूँ वो अब पोट से निकलने के लिए तैयार है और ये वहाँ तक जा रही है जहां इसे होना चाहिए यानि समंदर की गहराईयों में काल्टन सर अभी क्या हो रहा है अभी सारे हेर अफ डिपार्टमेंट डिसकुशन कर रहे हैं कि सेल के दौरान हम लोगों को क्या करना होगा उसका एक्शन पैंग बनाया जा रहा है ऑपरेशन ओफिसर आप आज की ब्रीफिंग शुरू कर सकते हैं ये सर गुड मॉर्निंग जेंटलमें वाइजक पोर्ट से हमारा टाइम आफ डिपाच्या होगा 1700 आज और हम 1800 आज तक जूलिट चाली पॉइंट पहुंचने का टागेट करेंगे हमें खबर मिली है कि दुश्मन सब्मरीन साउथ वेस्टली डिरेक्शन में बढ़ रही है तो हम मोटर हेट चीफ के साथ दुश्मन सब्मरीन को ट्रैक करने की कोशिश करेंगे सेल करने से पहले हमें कुछ इंस्ट्रक्शनस दिये जाते हैं कि यह सारे काम आपको करने इस एकस miraculous के दारान तो उसके बार नेविगेशन ओफिटर हमारा आगे का कोर्स तैय करते है אל अच्छ और नेविगेटिटिंग ओफिटर को नेविगेटिंग ओफिसर लेफिन जीन हमारी फ्लीट नौर्थ वेस्टली डिरेक्शन से आगे बढ़ते हुए हमें इस ऑपरेशन में जॉइन करेगी और दुश्मन सम्मारीन के खिलाफ एस डेवल्यू अक्टिविटी शुरू करेगी सब कुछ बारी-बारी से होता है स्टैंडिंग बाई फिर वेट करना और जैसे ही हमला होता है सब अपने अपने काम में लग जाते हैं और अलांस पर हर कोई हर वक्त अलर्ट रहता है दुश्मन कर भूपी तूफान से पहले की खामुशी है वाव फ्लीट के हमें जॉइन करन चेक्स पूरे हो चुके हैं जी हां सर सारे कम्यूनिकेशन एक्विपेंट्स को चेक कर लिए गया है वो सब काम कर रहे हैं समंदर में किसी भी तरह के खत्रे के लिए आप सब को तयार रहना है सो थैंक यू जेंडलमेन उमीद है मिशन अच्छे से पूरा हो एक्सो हम पल की गिंती कर रहा है ब्रीफिंग के लिए कंट्रोल रूम में आ रहा है पूर्ट से निकलने की तयारी हर तरह से परफिक्ट होती है शाप शूटर अपनी लाइप मशीन गन के साथ तैनाथ है वहीं सब मुरीन में कंट्रोल रूम कास्ट आफ के लिए तयार है केसिंग टीम रसियों को हटाने में लग जाती है गैंग प्लांग को हटाने के साथ जमीन से सब मरीन का आखरी कनेक्शन अब तूट चुका है कैप्टन और कमांड टीम ने ब्रिज पर अपनी पोजिशन समहादी है सब मरीन की पावफुल मोटर्स को आउन किया गया सब मरीन को पोर्ट से बाहर निकालना बहुत बड़ी चुनाओती है और इसमें बहुत साथानी बरतनी पड़ती है ह सब हर है हलो सर कैसे है यह हमारा चाρχभास है अ यह एक डिस्क है और यहाँ पर विजुल फिक्सिंग टीम रहेगी हम चार्ट पर सब्मरीन की पोजिशन को फिक्स करेंगे ओके सर्थ बस कुछी मिनिट्स में हम ब्रेक वाटर स्पार कर लेंगे और हारबर से काफी दूर खुले समंदर में आ जाएंगे नाविगेशन आफिसर हमारे वीलोवर के बारे में मुझे और अपडेट्स देंगे तब हम कोर्स चेंज करेंगे और गहरे पानी के नीचे चले जाएंगे सर, हम यहाँ से सीधा क्यों नहीं जा सकते हैं? हाँ, हम सीधा जा सकते हैं, लेकिन इस पोजिशन पर एक शिप्रेक है शिप्रेक? अच्छा यहाँ पर एक जहाज डुबा है यह पी एनेस गाजी रेक है इसलिए अब हमें कोर्स को बदल कर 065 पर जाना होगा हम इस कोर्स पर जाएंगे ना कि इस कोर्स पर जो कि 090 है क्योंकि हम किसी रेक के ऊपर नहीं जाना चाहते आल्टरिंग 090 यहाँ PNS गाजी का रेक है 1971 की वार के तौरान इंडियन फोसेज ने इसे डिस्ट्रॉई कर दिया था जैसा कि आप देख सकते है PNS गाजी अरेबियन सी से बे ओफ बिंगॉल तक आई थी और जहां उसे टुबाया गया हम उससे ज्यादा दूर नहीं है इसलिए हम अपना रास्ता बदल रहे हैं क्योंकि हमें शिप्रेक की हाइट का अंदाजा नहीं है इसलिए हम उससे बच्चते हुए निकले गए अब असली मज़ा आने वाला है क्योंकि उपर का काम सारा खत्म हो गया अब हम समंदर की गहराईयों में जाएंगे and I'm so lucky कि मैं यहां पर हूँ control room में सारा action होने वाला है क्योंकि जैसे ही top potion सबमर्ज हो जाएगा उसके बाद bye-bye surface, bye-bye sun, bye-bye sky अब मुझे थोड़ा डर लग रहा है पताने आगे क्या होने वाला है चलो एसे वीडियो देखने के लिए subscribe कीजे वीर बाइडिस्कवरी पर और आपको बदले में मिलेगा एक सिल्यू